Hello friends, welcome back to my YouTube channel designer Pooja. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी embroidery अस्तर वाले सूट की stitching करना। इसकी कटिंग का वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है, आप चैनल पर जाकर देख सकती हैं या फिर वीडियो के लास्ट में वीडियो आ जाएगी, आप वहां पर क्लिक करके देख सकते हैं। चलिए हम stitching करना स्टार्ट करते हैं। फ्रंट पार्ट को हमें इस प्रकार से रख लेना है। अब इसके ऊपर हमें अस्तर के फैब्रिक को रखना है। अस्तर के फैब्रिक को हम सीधी साइड से ही रखेंगे। जब अस्तर पलटेगा तो बैक साइड हो जाएगा। बराबर से हमें अस्तर को रख लेना है। अब हम नेक पर पिंस लगा लेंगे, जिससे सिलाई करने में कंफर्टेबल हो। इस प्रकार से हम पिंस लगा लेंगे। अब हम नेक पर stitching करेंगे। देखिए जिस प्रकार से शेप बना हुआ है, सेम हमें इसी प्रकार से कोने बनाते हुए stitching करना है। नेक पर नग लगे हुए हैं तो हम सुई को हल्का उठाते हुए stitching करेंगे, नहीं तो नग भी निकल जाएंगे और सुई टूट जाएगी। यहाँ पर हमें अच्छे से कोना बना लेना है। देखिए इस प्रकार से हमें अच्छे से कोना यहाँ का बना लेना है। हम सुई को उठाते हुए stitching करेंगे। देखिए इस प्रकार से हमें कोने बनाते हुए stitching कर लेनी है। अब ये जो बीच में एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसकी हम कटिंग कर देंगे। हमें इस प्रकार से हाफ इंच का मार्जिन देते हुए फैब्रिक की कटिंग कर देनी है। अब हम छोटे छोटे कट्स लगा देंगे और ध्यान देंगे कि सिलाई कटने ना पाए। इस प्रकार से हमें अच्छे से कट लगा देना है और इन पिंस को हम निकाल देंगे। अब हम अस्तर को पलट लेंगे। देखिए इस प्रकार से हम अस्तर को पलट लेंगे और नेक के कोनों को हम अच्छे से निकाल लेंगे। अब हमें नेक के साइड से फिनिशिंग stitching कर देनी है। इस प्रकार से हमें stitching कर लेनी है। हम हल्का सुई को उठाते जाएंगे और stitching कर लेंगे। यहाँ पर हमें कोने को अच्छे से बना लेना है।
देखिए, इस प्रकार से हम नेक को कंप्लीट करते हैं। अब हम अस्तर के फैब्रिक को डबल फोल्ड कर लेंगे इस प्रकार से और हमें stitching कर लेनी है। इस प्रकार से हम फोल्ड करते जाएंगे और stitching करते जाएंगे। इसी प्रकार से हम वर्क वाले suit ki stitching करते हैं। देखिए, हमने नीचे साइड भी stitching कर ली है। अब हमें साइड से अस्तर के फैब्रिक को मेन फैब्रिक से जॉइंट कर लेना है। हम साइड से stitching कर लेंगे दोनों को मिलाते हुए। अब हम बैक पार्ट कंप्लीट करेंगे। बैक पार्ट के नेक पर हम पिंस लगा लेंगे। हाफ इंच का मार्जिन देते हुए हमें stitching करनी है। इस प्रकार से हमें stitching करनी है। फ्रेंड्स, आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा और कमेंट करके हमें बताइएगा कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। इस प्रकार से हम stitching कर लेंगे। हम एक्स्ट्रा फैब्रिक की कटिंग कर देंगे और कट्स लगा लेंगे। इस प्रकार से हम एक्स्ट्रा फैब्रिक की कटिंग कर देंगे और छोटे-छोटे हमें कट्स लगा देना है। अब हम पिंस को निकाल लेंगे और बैक पार्ट को हम पलट लेंगे। ये कोनों को हमें अच्छे से निकाल लेना है। अब हम फिनिशिंग stitching कर देंगे। इस प्रकार हम बैक नेक को भी कंप्लीट कर लेंगे। फ्रंट नेक में हमने साइड में stitching कर ली है। अब एक्स्ट्रा फैब्रिक की हम कटिंग कर देंगे। देखिए, साइड में अगर एक्स्ट्रा फैब्रिक है तो हम इसको इस प्रकार से कटिंग कर देते हैं। फ्रंट पार्ट हमारा कंप्लीट हो चुका है और हमने बैक पार्ट भी इसी प्रकार से कंप्लीट कर लिया है। अब हम फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट के शोल्डर को जॉइंट कर लेंगे। हमें दोनों पार्टों के शोल्डर को इस प्रकार से मिलाना है और हाफ इंच का मार्जिन देते हुए stitching कर लेनी है। देखिए, इस प्रकार से हमें शोल्डर जॉइंट कर लेना है। अब हम आर्म होल्स पर स्लीव अटैच करेंगे। यहाँ पर जो नग है इनको हम निकाल देंगे। जितनी स्लीव अटैच करने में नग आए उतने ही हम निकालेंगे, एक्स्ट्रा नग हम नहीं निकालेंगे। इस प्रकार से हम नग निकाल लेंगे दोनों तरफ के। अब हम स्लीव अटैच करेंगे। स्लीव के सेंटर से हम स्लीव को आर्म होल्स पर रख लेंगे। देखिए, सेंटर से हमें इस प्रकार से स्लीव को रख लेना है। इस प्रकार से हम स्लीव को रखते जाएंगे और stitching करते जाएंगे। हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए हमें stitching करना है। इस प्रकार से हम रखते जाएंगे और stitching कर लेंगे।
इसी प्रकार से हम दूसरी स्लीव को भी अटैच कर लेंगे। इस प्रकार से हम स्लीव को अटैच कर लेना है। अब हम कुर्ती को सेंटर से फोल्ड कर लेंगे। हमें इस प्रकार से कुर्ती को फोल्ड कर लेना है। अब हम साइड से फिटिंग कर लेंगे कुर्ती की। इधर साइड से भी हम फिटिंग से stitching कर लेंगे। इस प्रकार से हम कुर्ती की stitching कर लेंगे। हम साइड में डबल सिलाई भी डालना चाहें तो डाल लेंगे। अब हमें नीचे साइड फोल्ड करके stitching करनी है। देखिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा नग हैं तो जितने नग stitching करने में आए उनको हम निकाल देंगे। एक्स्ट्रा नग हम नहीं निकालेंगे। इस प्रकार से हम नग को निकाल लेंगे। दोनों साइड के हमें नग को निकाल लेना है। अब हमें साइड से इस प्रकार से डबल फोल्ड करना है और stitching करना है। देखिए इस प्रकार से हमें डबल फोल्ड करना है और साइड से हम stitching करते जाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। इससे हमें मोटिवेशन मिलता है वीडियो बनाने के लिए, तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। सभी को चाक बनाने में काफ़ी दिक्कत होती है, लेकिन चाक बनाना काफ़ी इजी है। देखिए इस प्रकार से हम stitching कर लेंगे। यहाँ पर हमें हाफ इंच ऊपर साइड तक stitching करनी है। अब हमें कुर्ती को घुमा लेना है और दूसरे साइड से हमें डबल फोल्ड करते हुए सीधी stitching करनी है। अब हमें कुर्ती को फिर से घुमा लेना है। अब हम डबल फोल्ड करते हुए stitching कर लेंगे। इस प्रकार से अब हमें डबल फोल्ड करते हुए stitching कर लेना है। देखिए कितनी इजी तरीके से चाक बनकर कंप्लीट हो चुकी है। अगर आप साइड से डबल सिलाई करना चाहते हैं तो आप डाल लीजिए, मुझे सिंगल सिलाई ही पसंद है। फ्रंट साइड में हमारे नीचे वर्क दिया हुआ है तो हमें stitching नहीं करनी है। बैक साइड को हम डबल फोल्ड करते हुए stitching कर लेंगे। इस प्रकार से हम stitching कर लेंगे। फ्रेंड्स, कुर्ती बनकर कंप्लीट हो चुकी है। आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। Bye bye.